नमस्कार मित्रों, एक बार फिर आज के नए दिन में आपके रूबरू होने के लिए हम परमेश्वर का धन्यवाद देते हैं। पिछले अध्ययन में हमने परमेश्वर के प्राकृतिक प्रकाशन को देखा था कि परमेश्वर अपने होने का प्रमाण सृष्टि की चीज़ों से और सृष्टि की बातों से देता है, लेकिन मनुष्य ने परमेश्वर की सृष्टि की अद्भुत रचनाओं को ही अपना ईश्वर मान लिया और सृष्टिकर्ता को पहचानने से इनकार कर दिया। बाइबल परमेश्वर का विशेष प्रकाशन है, ये उसका जीवित वचन है जिसके माध्यम से वह अपनी बातों को मनुष्य जाति को अर्थात मुझको और आपको प्रकट करता है। दोस्तों, बाइबल के अंदर उसने अपनी सारी बातों को प्रकट कर दिया है या प्रकट कर रखा है जो हमारे लिए आवश्यक है और जिसे वह मनुष्यों को बताना चाहता है। इसकी शिक्षा हमारे लिए चेतावनी के रूप में है कि वह इसके माध्यम से हमें समझाने, सुधारने और धर्म की शिक्षा को प्रदान करना चाहता है। Satya Vachan कार्यक्रम इसी बाइबल का सरलतम रीति से क्रमवार अध्ययन कराती है कि हर एक मनुष्य परमेश्वर की चेतावनियों से अवगत हो जाए और उसे उसके न्याय का सामना ना करना पड़े। परमेश्वर एक प्रेमी परमेश्वर है, लेकिन वह एक दोषी को कभी भी निर्दोष नहीं ठहराएगा, चाहे वह गरीब हो या धनवान, पढ़ा लिखा हो या अनपढ़, किसी भी मनुष्य को वो निर्दोष नहीं ठहराएगा। हम में से कई लोग सोचते होंगे कि हम उन लोगों में नहीं हैं जो दोषी ठहराए जाएंगे। मित्रों, ये हमारी व्यक्तिगत धारणा हो सकती है जिसे धर्माभिमान या स्वधर्म कहते हैं कि हम अपने आप को ही धर्मी समझते हैं, अर्थात धर्मी ना होते हुए भी स्वयं को धर्मी समझना। परमेश्वर का वचन कहता है कि वह इसका न्याय करेगा। आज के अध्ययन में हम इसी विषय पर ध्यान देंगे या समझेंगे ताकि परमेश्वर के तराजू में हम कहीं अपराधी ना ठहर जाएं। आइए दोस्तों, इस अध्ययन को हम आरंभ करें।
प्रिय मित्रों, इस अध्ययन में पौलुस कह रहा है कि परमेश्वर ढोंगी और धर्मी जनों का न्याय करेगा। आज अनेक विश्वासी उस सेवक की नाई हैं जो पहाड़ के ऊपर से तलहटी में खड़े मनुष्य को देखकर कहता है, उस बेचारे के लिए कुछ करना चाहिए। हमें एक सेवा कार्य आरंभ करना है, हमें उसे भोजन, कपड़ा देना है और उसे स्नान करवाना है। मैं तो पहाड़ की चोटी पर रह रहा हूँ, मुझे कुछ नहीं चाहिए। परमेश्वर की इच्छा पूर्ति में आने वाली बाधाएं पर्वत की चोटी और तलहटी दोनों स्थानों में बहुत अधिक हैं। अंतर केवल यह है कि तलहटी में उपस्थित मनुष्य अपनी आवश्यकता को पर्वत चोटी पर उपस्थित मनुष्य से अधिक शीघ्र देख लेगा। धर्मी जन, ढोंगी मनुष्य और भले कहलाने वाले मनुष्य आदि सबको एक उद्धारकर्ता की आवश्यकता है।
मेरे मित्रों, अध्याय दो में पौलुस कुछ नियम बताता है जिनके द्वारा परमेश्वर अच्छे मनुष्यों का न्याय करेगा। अध्याय एक में मनुष्य की अधार्मिकता का वर्णन है और अध्याय दो में मनुष्य के आडंबर का वर्णन है। अतः इस अध्याय का विषय है परमेश्वर ढोंगियों और धर्मी जनों का न्याय करेगा। आइए हम पढ़ते हैं रोमियो के पत्र दो अध्याय उसके एक पद लिखा है, अतः हे दोष लगाने वाले तू कोई क्यों ना हो, तू निरुत्तर है, क्योंकि जिस बात में तू दूसरे पर दोष लगाता है उसी बात में अपने आप को भी दोषी ठहराता है, इसलिए कि तू जो दोष लगाता है स्वयं ही वह काम करता है। यह पद हमारे समक्ष इस अध्याय का एक अत्यधिक महत्वपूर्ण विषय प्रस्तुत करता है। यहाँ यह ध्यान रखना उचित होगा कि पौलुस उद्धार की चर्चा नहीं कर रहा है, वह पाप और परमेश्वर द्वारा मनुष्यों के न्याय की चर्चा करता है। न्याय के ये सिद्धांत उद्धार का आधार नहीं है, वे न्याय का आधार हैं। मैं आपके विचार को नहीं जानता, परंतु निश्चय ही मैं नहीं चाहता कि उनके आधार पर मेरा न्याय किया जाए। मैं उद्धारकर्ता के लिए परमेश्वर का धन्यवाद करता हूँ और धर्मशास्त्र अनंत जीवन पाने के लिए एकमात्र साधन सुसमाचार प्रस्तुत करता है। परमेश्वर के पुत्र को अस्वीकार करने पर मनुष्य तुरंत परमेश्वर से दंड पाता है। यहाँ जो निर्णय है वह है दोषी। पहला यूहन्ना के पत्र पांच अध्याय उसके बारह पद में लिखा है कि जिसके पास पुत्र है उसके पास जीवन है, और जिसके पास परमेश्वर का पुत्र नहीं उसके पास जीवन भी नहीं है। यूहन्ना रचित सुसमाचार पांच के चौबीस में प्रभु कहता है, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ, जो मेरा वचन सुनकर मेरे भेजने वाले पर विश्वास करता है अनंत जीवन उसका है, और उस पर दंड की आज्ञा नहीं होती, परंतु वह मृत्यु से पार होकर जीवन में प्रवेश कर चुका है। हम प्रायः यूहन्ना रचित सुसमाचार तीन अध्याय के सोलह पद पर ही रुक जाते हैं, परंतु इस अद्भुत पद से आगे भी तो प्रभु की वाणी सुनिए। पद सत्रह और अठारह में लिखा है, परमेश्वर ने अपने पुत्र को जगत में इसलिए नहीं भेजा कि जगत पर दंड की आज्ञा दे, परंतु इसलिए कि जगत उसके द्वारा उद्धार पाए। जो उस पर विश्वास करता है उस पर दंड की आज्ञा नहीं होती, परंतु जो उस पर विश्वास नहीं करता वह दोषी ठहर चुका, इसलिए कि उसने परमेश्वर के इकलौते पुत्र के नाम पर विश्वास नहीं किया। और तब यूहन्ना रचित सुसमाचार तीन के छत्तीस पद में लिखा है, जो पुत्र पर विश्वास करता है अनंत जीवन उसका है, परंतु जो पुत्र की नहीं मानता वह जीवन को नहीं देखेगा, परंतु परमेश्वर का क्रोध उस पर रहता है। अतः आज जिसके मन में मसीह का वास नहीं, वे पथ भ्रष्ट हो चुके हैं। आप एक धर्मी जन हो सकते हैं, आप एक भले मनुष्य हो सकते हैं, परंतु मेरे मित्रों, मसीह के बिना आप भटक चुके हैं। तू निरुत्तर है। कौन? सब मनुष्य जाति, स्त्री पुरुष, यहूदी और अन्य जाति सब। लिखा है, हे दोष लगाने वाले तू कोई क्यों ना हो, अब वह सामान्य से व्यक्ति विशेष पर आता है, जनसमूह से व्यक्ति विशेष पर। मानव जाति का कोई भी मनुष्य, परंतु वह विशेष करके दोष लगाने वाले की बात कर रहा है। दोष लगाना एक नकारात्मक निर्णय है। दूसरे शब्दों में यूं भी कहा जा सकता है, तू जो भी है दूसरों पर दोष लगाएगा। तो अब एक प्रश्न उठता है, आप एक विश्वासी का रोमियो की पत्री एक अध्याय में व्यक्त दुर्विचार और दुष्ट मनुष्यों के प्रति कैसा व्यवहार होना चाहिए? मित्रों, हमारा व्यवहार ऐसा ना हो कि हम उसके उद्धार की कामना करें। हम उन तक सुसमाचार पहुंचाने का प्रयास करें। वे अभागे भटके हुए हैं। फेनी क्रॉस्बी ने एक गीत में व्यक्त किया, नाश होने वालों को बचा, मरणहारों की सुधि ले, पाप और कब्र से उन्हें दया में भरकर उबार ले, चूकने वालों के लिए रो, पतितों को उबार ले, उन्हें यीशु के बारे में सुना। हमारा स्वभाव ऐसा ही होना चाहिए। उन पर हमें प्रकट करना है कि उन्हें उद्धार पाने की आवश्यकता है और भ्रष्टाचार एवं अनैतिकता से उबारा जाना है। लिखा है, क्योंकि जिस बात में तू दूसरे पर दोष लगाता है उसी बात में अपने आप को भी दोषी ठहराता है। यहाँ भ्रम उत्पन्न हो सकता है। उसी बात में का अर्थ यह नहीं कि ठीक वही काम, परंतु यह कि परमेश्वर की दृष्टि में उसके तुल्य बुराई और भयानक काम, अन्य जातियों के भ्रष्ट कार्य जो सभ्य पापियों के लिए घृणित थे। मैं इसका उदाहरण देता हूं। एक मनुष्य है जिसका उद्धार नहीं हुआ है। वह विश्वास नहीं करता कि हिटलर के लिए नरक बहुत गर्म किया जा सकता है। मेरे मित्रों, वह न्याय करता है। उसने परमेश्वर का स्थान ले लिया है और आप और मैं उनका न्याय कर रहे हैं जो हमारे स्तर से नीचे गिरे हुए हैं। हम आज के सामाजिक मानदंडों को काम में लेते हैं जो भिन्न भिन्न हैं। यदि कोई आपके समूह के योग्य नहीं ठहरता तो आप उसे दोषी ठहराते हैं। मैं कुछ ऐसी कलीसियाओं को जानता हूं जहां आपका झूठ अनदेखा किया जाता है। व्यर्थ की बातें करने वालों के साथ और बेईमानों के साथ सब चल जाता है, परंतु धूम्रपान वहां स्वीकार्य नहीं है। धूम्रपान करने वालों को दोषी ठहराया जाता है। मेरे मित्रों, किसी का न्याय करने पर आप न्यायाधीश का स्थान ले लेते हैं। परमेश्वर कहता है कि आप अपने मानदंड से अन्यों का न्याय करते हैं तो परमेश्वर को अपने मानदंड से आपका न्याय करने का अधिकार है। यदि हम अपने आप को परमेश्वर की दृष्टि से देखें तो पाएंगे कि हम अत्यधिक दूषित हैं, अत्यधिक घृणित हैं। आप और मैं स्वर्ग के लिए कैसा योगदान दे सकते हैं? क्या हम उसे सौंदर्य प्रदान करेंगे? मुझे कुछ मनुष्यों से स्वर्ग की कुछ ऐसी छवि सुनने को मिली है कि जब हम वहां पहुंचेंगे तो वह एक अति उत्तम स्थान होगा, परंतु जब वे पृथ्वी पर थे तब पृथ्वी उनके कारण एक उत्तम स्थान क्यों नहीं बनी? मेरे मित्रों, आप परमेश्वर का इनकार करते हैं। आपके पास अन्यों का न्याय करने का अवसर है तो परमेश्वर के पास भी आपका न्याय करने का अवसर है।
परंतु वह आपके मानदंड से नहीं, अपने मानदंड से न्याय करेगा। क्या इससे आप पर प्रभाव पड़ा? पड़ना तो चाहिए, क्योंकि मैंने यह पाया है कि हम परमेश्वर के मानदंड में नहीं उतर पाते हैं। अब पौलुस परमेश्वर के न्याय के सिद्धांत बताता है, जिसके द्वारा परमेश्वर सभ्य एवं शिष्ट पापियों का न्याय करेगा। आइए हम पढ़ें रोमियों के पत्र दो अध्याय उसके दो पद लिखा है, हम जानते हैं कि ऐसे ऐसे काम करने वालों पर परमेश्वर की ओर से ठीक ठीक दंड की आज्ञा होती है। दूसरे शब्दों में वह कह रहा है कि हम जानते हैं परमेश्वर का दंड वास्तविकता के आधार पर होता है। आज कितने मनुष्य कलीसिया के सदस्य भी भ्रम के संसार में जी रहे हैं। वे सुसमाचार के सत्य को सुनना नहीं चाहते हैं। मैं अनेक धर्मीजन को कहते हुए सुनता हूँ, ओह, मैं बाइबल पढ़ना नहीं चाहता हूँ। जब वे परमेश्वर का वचन पढ़ते हैं तो वे यूहन्ना की नाई परमेश्वर के दंड को देखते हैं, जैसा उसने प्रकाशित वाक्य की पुस्तक में देखा। आरंभ में तो उसने वचन को रोमांचक पाया, उसके मुंह में वह मीठा लगा था, परंतु जब उसने उस पुस्तक को निगल लिया तब वह उसके पेट में पीड़ादायक हो गया था। वह पेट में जाकर कड़वा लग रहा था। देखिए प्रकाशित वाक्य की पुस्तक दस अध्याय उसके नौ और दस पद में लिखा है, मैंने स्वर्गदूत के पास जाकर कहा, यह छोटी पुस्तक मुझे दे। उसने मुझसे कहा, ले इसे खा ले, यह तेरा पेट कड़वा तो करेगी पर तेरे मुंह में मधु सी मीठी लगेगी। अतः मैं वह छोटी पुस्तक उस स्वर्गदूत के हाथ से लेकर खा गया। वह मेरे मुंह में मधु सी मीठी तो लगी, पर जब मैं उसे खा गया तो मेरा पेट कड़वा हो गया। दूसरी ओर अनेक विश्वासी बाइबल अध्ययन करना चाहते हैं, परंतु सच्चाई का सामना करना नहीं चाहते। वे सच्चाई को सुनना नहीं चाहते। हम जानते हैं कि ऐसे ऐसे काम करने वालों पर परमेश्वर की ओर से ठीक ठीक अर्थात मनुष्य की वास्तविक दशा दंड की आज्ञा होती है। ध्यान रखिए कि ये न्याय के सिद्धांत हैं, उद्धार के नहीं। मनुष्य के भीतर यह समझ है कि एक उच्च अधिकारी द्वारा उसका न्याय किया जाएगा। परमेश्वर का आने वाला दंड एक ऐसा तथ्य है जिससे प्रत्येक मनुष्य जो मसीह से विलय है या तो डरता है या उसका इनकार करता है। न्याय और दंड के विषय धर्मशास्त्र अति स्पष्ट है। प्रेरितों के काम सत्रह अध्याय के इकतीस पद में पौलुस ने एथेंस वासियों से कहा था, क्योंकि उसने एक दिन ठहराया है जिसमें वह उस मनुष्य के द्वारा धार्मिकता से जगत का न्याय करेगा जिसे उसने ठहराया है, और उसे मरे हुओं में से जिलाकर यह बात सब पर प्रमाणित कर दी है। मित्रों, आपको स्मरण होगा कि पौलुस ने धार्मिकता, आत्मसंयम और आने वाले न्याय के विषय फेलिक्स के साथ भी विवाद किया था। वस्तु स्थिति तो यह थी कि फेलिक्स उपदेश सुनना ही नहीं चाहता था। परमेश्वर का न्याय मनुष्य के न्याय से विपरीत है। मनुष्य के सामने सब तथ्य नहीं होते हैं और उसका न्याय पक्षपात का होता है। परमेश्वर का न्याय सब तथ्यों को देखता है। परमेश्वर मनुष्य के वास्तविक स्थिति जानता है। मनुष्य जैसा है वैसा ही परमेश्वर की दृष्टि में दिखाई देता है और उसी के आधार पर वह उसका न्याय करेगा। मेरे मित्रों, जब मैं छोटा था तब कपास एकत्र करता था। मैं उस काम में निपुण नहीं था। मैं बोरा भरकर कपास लाता तो तौलने वाला यह नहीं पूछता था कि मैंने कहाँ से उसे जमा किया या कैसे जमा किया या वह किसके खेत का था। उसका काम केवल उसे तौलना था। हम दानियल नबी की पुस्तक पांच अध्याय के सत्ताईस पद में देखते हैं जहां लिखा है, तू तराजू में तौला गया। परमेश्वर का यह वचन उस प्रत्येक मनुष्य के लिए है जो अपनी धार्मिकता की डींग मारता है। मेरे विचार में एक सभ्य मनुष्य का सबसे बड़ा भ्रम है कि पतित मनुष्य पर उंगली उठाना चाहिए, परंतु वह भिन्न है। बहुतों का सोचना है कि हिटलर और स्टालिन को दंड मिलना चाहिए। परमेश्वर मनुष्य का न्याय अपनी दृष्टि में उसे जैसा देखता है उसके आधार पर करेगा। क्या आप इस आधार पर परमेश्वर के समक्ष खड़े होना चाहते हैं? मैं तो कभी नहीं चाहूंगा। आगे हम देखते हैं रोमियो दो के तीन पद में, हे मनुष्य, तू जो ऐसे ऐसे काम करने वालों पर दोष लगाता है और आप वे ही काम करता है, क्या यह समझता है कि तू परमेश्वर के दंड की आज्ञा से बच जाएगा? रॉबर्ट गॉबेट ने मानवीय नियमों को तोड़ने वाले के लिए बचने के चार मार्गों पर ध्यान आकर्षित किया है। पहला, उसका अपराध पकड़ा ना जाए। दूसरा, वह न्यायालय के क्षेत्र से बाहर निकल जाए, यह अमेरिका की व्यवस्था में है। तीसरा, पकड़े जाने पर कोई वैधानिक दांव हो जो न्यायिक कार्यवाही को रोक पाए। चौथा, दोषी करार दिए जाने के बाद वह जेल तोड़कर भाग जाए और छिपा रहे। परमेश्वर के न्याय में मनुष्य के पास इसमें से एक भी बचाव का मार्ग नहीं है। आपका अपराध पकड़ा जाएगा। आप परमेश्वर के न्याय क्षेत्र से बाहर नहीं जा सकते हैं। आप उसके बंदीगृह से भाग नहीं सकते। इब्रानियों के लेखक ने पूछा दो अध्याय के तीन पद में, तो हम लोग ऐसे बड़े उद्धार से निश्चिंत रहकर कैसे बच सकते हैं? तब रोमियो दो के चार में लिखा है, क्या तू उसकी कृपा और सहनशीलता और धीरज रूपी धन को तुच्छ जानता है? क्या यह नहीं समझता कि परमेश्वर की कृपा तुझे मन फिराव को सिखाती है? आज हमें यह बोध होना आवश्यक है कि परमेश्वर की भलाई के कारण हमें उसके समक्ष घुटने टेकने हैं, परंतु होता इसके विपरीत है कि मनुष्य उसकी भलाई के कारण उससे दूर होता जा रहा है। दाऊद दुष्टों की समृद्धि देखकर किंग कर्तव्य विमूढ़ था। परमेश्वर उनका कुछ नहीं कर रहा था। भजन संहिता तिहत्तर में दाऊद ने कहा, पद तीन से पांच में, क्योंकि जब मैं दुष्टों का कुशल देखता था तब उन घमंडियों के विषय डाह करता था, क्योंकि उनकी मृत्यु में वेदनाएं नहीं होती, परंतु उनका बल अटूट रहता है। उनको दूसरे मनुष्यों के समान कष्ट नहीं होता और अन्य मनुष्यों के समान उन पर विपत्ति नहीं पड़ती। फिर पद नौ में वह कहता है, वे मानो स्वर्ग में बैठे हुए बोलते हैं और वे पृथ्वी में बोलते फिरते हैं। तब वह परमेश्वर के पवित्र स्थान में गया और उसने उनका परिणाम समझा। पद सत्रह में, जब तक कि मैंने ईश्वर के पवित्र स्थान में जाकर उन लोगों के परिणाम को न सोचा। मेरे मित्रों, वे परमेश्वर से दंड पाएंगे। यदि आप पतन के मार्ग पर हैं तो यह न सोचें कि मैं उन प्रचारकों में से हूं जो आपको सब बातों से वंचित कर दें। यदि आपने मसीह में और इस जीवन में एकमात्र आशा में विश्वास नहीं किया है तो मेरे भाई, आप इस पृथ्वी को संतरे के समान चूस लें और इसका संपूर्ण रसास्वादन कर लें। जितना पी सकते हैं पी लें, जितना पाप कर सकते हैं कर लें, क्योंकि आने वाले जीवन में आपको कुछ नहीं मिलेगा। यदि आप ऐसी ही जीवन शैली चाहते हैं तो उचित होगा कि आप जब तक इस संसार में हैं यह सब कर लें। खाओ पियो आनंद लो, कल मरना तो है ही। मेरे मित्रों, आपको एक उद्धारक की आवश्यकता है और आवश्यक है कि परमेश्वर की भलाई आपको उसके निकट ले आए। रोमियो के पत्री दो के पांच में लिखा है, पर तू अपनी कठोरता और हठीले मन के कारण उसके क्रोध के दिन के लिए, जिसमें परमेश्वर का सच्चा न्याय प्रकट होगा, अपने लिए क्रोध कमा रहा है। यदि आपका उद्धार नहीं हुआ है तो मैं आपसे कहना चाहता हूं, जान लो कि परमेश्वर आपके साथ भला है। परमेश्वर ने आपको आशीषें दी हैं। इस पृथ्वी पर उन लोगों के बारे में सोचें जिनके पास कुछ भी नहीं है, जो भूख के मारे मर रहे हैं, और यहाँ आप हैं, एक दुष्ट मनुष्य संसार में ऊंचाइयों पर निर्वाह कर रहे हैं। क्या आप सोचते हैं कि परमेश्वर आपको दंड नहीं देगा? क्या आप सोचते हैं कि आप बच जाएंगे? मेरे मित्रों, परमेश्वर की भलाई आवश्यक है कि आपको मन फिराव के लिए प्रेरित करे। अब हम पद छह में दूसरा सिद्धांत देखते हैं। रोमियो दो के छह में लिखा है, वह हर एक को उसके कामों के अनुसार बदला देगा। वह प्रत्येक मनुष्य को उसके काम के अनुसार प्रतिफल देगा। दंड और प्रतिफल के निर्णय का आधार परिशुद्ध न्याय है। मनुष्य के काम परमेश्वर की ज्योति में उसके सामने रहेंगे। कोई भी मनुष्य जिसका मस्तिष्क सही संतुलन में है, दंड पाना नहीं चाहेगा। आपको कोर्नेलियुस का स्मरण होगा। वह एक भला मनुष्य था, परंतु पथ भ्रष्ट था। रोमियो दो के सात में लिखा है, जो सुकर्म में स्थिर रहकर महिमा और आदर और अमरता की खोज में हैं, उन्हें वह अनंत जीवन देगा। हम ध्यान में रखें कि एक दूसरे सिद्धांत में जीवन शैली मुख्य विषय नहीं है, परंतु जीवन शैली न्याय का आधार अवश्य है। भलाई करने वाला भी अपने कर्मों के आधार पर प्रतिफल पाएगा। हम प्रकाशित वाक्य बीस के बारह में देखते हैं, जहां यूहन्ना कहता है, फिर मैंने छोटे बड़े सब मरे हुओं को सिंहासन के सामने खड़े हुए देखा और पुस्तकें खोली गई और फिर एक और पुस्तक खोली गई, अर्थात जीवन की पुस्तक। और जैसा उन पुस्तकों में लिखा हुआ था वैसे ही उनके कामों के अनुसार मरे हुओं का न्याय किया गया। वह व्यक्ति जो अनंत जीवन के लिए काम करना चाहता है ऐसा कर सकता है। उसका न्याय उसके कामों के अनुसार होगा, परंतु उसे चेतावनी दी गई है कि उसे कुछ भी प्राप्त नहीं होगा। प्रकाशित वाक्य बीस के पंद्रह में लिखा है, और जिस किसी का नाम जीवन की पुस्तक में लिखा हुआ न मिला वह आग की झील में डाला गया। मसीह में विश्वास करना कि वह हमारा उद्धार करता है, जो आपका नाम जीवन की पुस्तक में लिख देता है। अनंत जीवन प्रयास करने का प्रतिफल नहीं है, वह मसीह में विश्वास करने वालों के लिए एक वरदान है। अब न्याय का तीसरा सिद्धांत देखिए। रोमियो के पत्र दो अध्याय के ग्यारह पद में लिखा है, क्योंकि परमेश्वर किसी का पक्षपात नहीं करता। यह पुराने नियम का भी एक सिद्धांत रहा है। व्यवस्था विवरण के पुस्तक दस अध्याय के सत्रह पद में लिखा है, क्योंकि तुम्हारा परमेश्वर यहोवा वही ईश्वरों का परमेश्वर और प्रभुओं का प्रभु है। वह महान पराक्रमी और भय योग्य ईश्वर है, जो किसी का पक्ष नहीं करता और न घूस लेता है। शिमोन पतरस ने कोर्नेलियुस के घर जाकर यह समझा। प्रेरितों के काम दस अध्याय उसके चौंतीस और पैंतीस पद में। तब पतरस ने कहा, अब मुझे निश्चय हुआ कि परमेश्वर किसी का पक्ष नहीं करता, वरन हर जाति में जो उससे डरता और धर्म के काम करता है वह उसे भाता है। मेरे मित्रों, परमेश्वर किसी को अपना पिट्ठू नहीं मानता है। उसके पास पालतू कुत्ते नहीं हैं। परमेश्वर के समक्ष सब मनुष्य एक बराबर हैं। न्याय की आंखों पर पट्टी बंधी होती है, यह इसलिए नहीं कि वह अंधा है, परंतु इसलिए कि वह मनुष्यों को उनके रेशम के वस्त्र या चिथड़ों में न देख पाए। उसकी दृष्टि में सबको बराबर होना है। कलीसिया की सदस्यता, एक अच्छा परिवार, विशिष्ट नागरिक या विश्वास वचन परमेश्वर के समक्ष अनुग्रह प्रदान नहीं करते हैं। आपके पास उद्धार करता है या नहीं, यही मुख्य विषय है। रोमियो दो अध्याय के बारह पद में लिखा है, इसलिए जिन्होंने बिना व्यवस्था पाए पाप किया वे बिना व्यवस्था के नष्ट भी होंगे, और जिन्होंने व्यवस्था पाकर पाप किया उनका दंड व्यवस्था के अनुसार होगा।
परमेश्वर के न्याय का यह एक और सिद्धांत है। देखिए अगले पद में यह कैसे व्यक्त किया गया है। रोमियो के पत्र दो अध्याय के तेरह पद में लिखा है, क्योंकि परमेश्वर के यहाँ व्यवस्था के सुनने वाले धर्मी नहीं, पर व्यवस्था पर चलने वाले धर्मी ठहराए जाएंगे। मेरे मित्रों, मुझे सुनने को मिलता है कि अन्य जातियां अनंत विनाश के लिए हैं, क्योंकि उन्होंने मसीह के बारे में नहीं सुना है और न ही उसे ग्रहण किया है। वे भटक चुके हैं क्योंकि वे पापी हैं। सब मनुष्यों की यही दशा है। मनुष्य के पास जो ज्योति है उससे उसका उद्धार नहीं होता है। उस ज्योति के आधार पर उसका न्याय होता है। परमेश्वर के यहाँ व्यवस्था के सुनने वाले धर्मी नहीं। बहुत से लोगों का यह विचार है कि यदि वे पर्वतीय उपदेश का अनुमोदन करेंगे तो उद्धार पाएंगे। मेरे मित्रों, आज आपकी दशा क्या है?
पिछले प्रश्न का उत्तर है सी, अभक्ति। परमेश्वर विरोधी स्वभाव या परमेश्वर के स्वभाव से इनकार का अर्थ है अभक्ति। आज का प्रश्न है, एक मनुष्य की जीवन शैली उसके उद्धार का नहीं पर उसके खाली स्थान का आधार अवश्य है। ए न्याय, बी पाप, सी आशीष, डी जीवन। मित्रों, इस प्रश्न का उत्तर हमें कल सुबह छह बजे से पहले विकल्प ए, बी, सी या डी के साथ अपना नाम, पता, स्थान के साथ nine six five one four three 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 nine seven पर sms या व्हाट्सएप करें। सभी विजेताओं को विशेष पुरस्कार प्रदान किए जाएंगे। धन्यवाद।
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।
मित्रों, हमने इस बात को आज सीखा कि हमने अपने जीवन में अपना अपना मापदंड बना रखा है और उसके अनुसार से ही हम सोचते हैं कि सब कुछ ठीक हो जाएगा और सब कुछ अच्छा चल रहा है। हम सोचते हैं कि हम चर्च जाते हैं, प्रार्थना करते हैं, कलीसिया की सहायता और मदद करते हैं, लोगों की मदद करते हैं, और मैं तो बहुत सालों से चर्च कमेटी का सदस्य हूँ, इसलिए मैं परमेश्वर के न्याय के अधीन नहीं हूँ। बहुत से लोग ये भी सोचते हैं कि मैं परमेश्वर का एक सेवक हूँ, उसकी सेवा में हूँ। अन्य सोचते हैं कि मैं उपवास करता, प्रार्थना करता, सुसमाचार प्रचार करता हूँ, लोगों को सुनाने का काम करता हूँ वचन, इसलिए परमेश्वर मेरा हिसाब या न्याय नहीं करेगा।
हमने अपने अपने मापदंड ठहरा लिए हैं। लेकिन मित्रों, हमने देखा, आज इस बात को समझा कि परमेश्वर व्यवस्था के सुनने और जानने वालों को नहीं, परंतु व्यवस्था पर चलने वाले को ही धर्मी ठहराएगा। अर्थात वचन के सुनने और जानने वाले नहीं, परंतु उस पर चलने वालों को ही परमेश्वर के न्याय से बचाव मिलेगा या वे उसके न्याय से बचेंगे। हम परमेश्वर के वचन के मानने वाले तब तक नहीं बन सकते जब तक हम उसे निरंतर अध्ययन नहीं करेंगे और प्रतिदिन के भोजन के समान उसे ग्रहण नहीं करेंगे। हम तब तक निर्दोष नहीं ठहराए जाएँगे। इसलिए मित्रों, मैं समझता हूँ कि ये मूल्यांकन का विषय नहीं है। हम स्पष्ट जानते हैं कि हम क्या करते हैं। आपको मालूम है कि आपका जीवन आज कैसा है। ये कदम लेने का विषय है, एक कदम उठाने का विषय है, अन्यथा आप अपनी करनी का फल एक दिन भोगेंगे। मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि आज अपने आप को जांचें कि आप कहाँ खड़े हैं, आपका जीवन किस स्थान पे है। और आइए इस विषय में हम प्रार्थना करें कि परमेश्वर हमें इस संबंध में नम्र बनाए कि हम दूसरों पर दया करने से पहले स्वयं के ऊपर दया करें, अपने लिए प्रार्थना करें, अपने मन को तोड़कर परमेश्वर के निकट आएं। आइए प्रार्थना करें। हमारे स्वर्गीय पिता, हम एक बार फिर से प्रभु यीशु क्रिस्ट के नाम से आपके सन्मुख आते हैं और प्रभु इस बात के लिए धन्यवाद देते हैं कि आपका वचन हमारे हाथों में है। प्रभु, हम इस अध्ययन माला के लिए धन्यवाद देते हैं जो आपने हमारे लिए उपलब्ध कराया है और इसके द्वारा से प्रभु आपने वचन के गहरे भेदों को हम पर प्रकट किया। प्रभु, आज इस बात के लिए हम प्रार्थना करते हैं, हमारे दर्शकों के साथ मिलकर विनती करते प्रभु कि हम में से कितने ऐसे लोग हैं जो स्वधर्मी समझते हैं, अपने आप को धर्मी मानते हैं, यद्यपि हम वैसे धर्मी नहीं हैं। प्रभु, प्रभु हम पर अनुग्रह करें, हमारे इस गुरूर को आज आप तोड़ने का काम करें कि हम अपने ऊपर रहम खाएं, अपने व्यवहार पर रहम खाएं और अपने व्यवहार को बदलें, ताकि हमारा स्वभाव प्रभु आपके सन्मुख ग्रहण योग्य हो। प्रभु, हमारे जीवन के जिन क्षेत्रों में गलतियां हैं, प्रभु अनुग्रह करें कि आप इस समय हमें इंगित करें, बताएं हमें, हमारे दर्शकों को इशारा करें कि किस क्षेत्र में उन्हें सुधरने की आवश्यकता है। हम प्रार्थना करते पिता, आप दया करें, ऐसा अनुग्रह करें कि आपकी दया से हमारे सारे दर्शक प्रभु अपने जीवन को सही मार्ग पर बढ़ाने का कार्य करें। पिता, इस विनती को सुनने के लिए आपको धन्यवाद देते हुए विनती यीशु नासरी के नाम से मांगते हैं, आमीन। दोस्तों, आज की उपस्थिति के लिए मैं आपको धन्यवाद देता हूँ। आपके साथ ये संबंध बहुत ही उत्तम बनते चले जा रहा है और आपसे आशा करता हूँ कि आप अगले प्रसारण में भी हमारे साथ फिर से उपस्थित होंगे। तब तक परमेश्वर के वचन को अध्ययन करते रहें, उस पर मनन करते रहें। प्रभु आपको आशीष दे। नमस्कार।